Hi girls, how are you all, कैसे हैं आप? स्वागत है आपका अपनी चैनल accountingguruji में। एंड वंस अगेन आप सबके लिए एक स्पेशल वीडियो लेकर आ चुका हूँ। बहुत सारी गर्ल्स के कमेंट्स आ रहे थे कि सर ऐसी गवर्नमेंट Job बताओ जो हमारे लिए सूटेबल हो। पहली बात तो मैं ये डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ कि मेरी नज़र में boys and girls both are same, क्योंकि मैं खुद दो बेटी का पिता हूँ और मैं समझता हूँ कि आज की डेट में जो सुविधाएँ या जो सरकार की जो भी आपकी जो योजनाएँ चलती हैं उसके तहत सबको बराबर हक मिलता है। और चाहे आप सेफ्टी दृष्टि से देख लो या हर दृष्टि से, आज की डेट में सब इक्वल है। लेकिन फिर भी कुछ चीज़ों में गर्ल्स चाहती हैं कि वो कंफर्ट रहे, जैसे कि फैमिली को भी टाइम दे सके आफ्टर मैरिज, एंड Job ऐसी हो जिसमें टाइम कम हो या फिर बहुत दूर ना हो घर से, समझ रहे हो, आगे जाके। क्योंकि आ, अगर बात करें हम, अगर आप आ, मतलब अनमेरिड हो तो आप कहीं भी Job कर सकते हो, लेकिन आफ्टर मैरिड फैमिली के साथ मैनेज करना एंड Job, वो सब चीज़ें देखनी पड़ती है। दूसरा कंफर्ट जोन, कि भाई कंफर्ट जोन जहाँ पे लगे कि भाई हमें कंफर्ट है, क्योंकि ज़्यादा ट्रैवलिंग की Job बहुत कम लड़कियाँ करती हैं, बहुत सारी हैं जिन्हें पसंद होगी, बट बहुत कम लोग, बहुत कम गर्ल्स को पसंद होता है। तो आज मैं ऐसी कुछ गवर्नमेंट jobs लेकर आया हूँ जो मुझे लगता है कि आप सबके लिए बेस्ट हो सकती है। वैसे तो आप हर Job में सूटेबल हो, हर Job को अच्छे से अप्लाई कर सकते हो, बट ये Job समझ लीजिए कि मोस्ट ऑफ Job जो है ज़्यादातर गर्ल्स के लिए है। और सबसे बड़ी बात क्या है कि इन jobs में ना आप सबको रिटेंशन भी मिलता है, रिलैक्सेशन भी मिलता है, मतलब आपको छूट मिलती है कुछ परसेंट्स, या कि इसे कह सकते हैं कॉमन भाषा में कि आपका यहाँ पे कोटा होता है कि भाई अगर वैकेंसी निकलेंगी तो इतनी वैकेंसी गर्ल्स के लिए निकलेंगी, तो ये बेनिफिट आपको यहाँ पर मिल जाता है। तो आप सभी इंटरेस्टेड हैं, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को कर दें सब्सक्राइब, और अगर आपको इस तरह की और वीडियोस देखनी है टू कमेंट में now. Let's see, आज टोटल एट jobs बताने वाला हूँ। सभी की सभी Job पर मैंने स्पेशल डेडिकेटेड वीडियोस बना रखी है जो आपको हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी, you can check out there. सबसे पहले बात करेंगे पहली Job जो आती है वो बेसिकली भाई मैक्सिमम आपने गर्ल्स ही देखी होंगी इस Job में, इसलिए मैं वो चीज़ जो बोल रहा हूँ ना वो एक्सपीरियंस के साथ बोल रहा हूँ। बाकी देखो देश में आज़ादी है, सब कोई कुछ भी कह सकता है, सबके अपने व्यूज़ हैं, ये मेरे व्यूज़ हैं, आपके क्या हो सकते हैं I don't know, but चलिए। तो सबसे पहला आता है A N M G N M. जी हाँ, A N M G N M क्या होता है? A N M G N M जो होता है ये नर्स की Job है, ठीक है ना। अगर आप फुल फॉर्म देखेंगे तो ये आपको फुल फॉर्म गूगल पे आप चेक कर लीजिएगा। ऑक्सिलरी नर्सिंग मिडवाइफरी, और दूसरा होता है आपका जनरल नर्सिंग। तो एक तो ऑक्सिलरी नर्सिंग होता है, एक जनरल नर्सिंग होता है। दो तरह की नर्स होती हैं, एक वो जो आपने देखा होगा भाई जो डॉक्टर के साथ रहती हैं और आपकी Job जो होती है वो डॉक्टर के साथ उन्हें हेल्प करना होता है, बेसिकली ट्रीट करना जो भी पेशेंट है बड़े बड़े हॉस्पिटल्स में। एक होता है जो डिलीवरी जैसे होती है ना बच्चों की, तो उस समय पे जो वर्क रहता है डॉक्टर के साथ उसमें रोल रहता है।
दोनों की गवर्नमेंट जॉब निकलती है एनएचएम नेशनल हेल्थ मिशन के तहत। अब पूरे देश भर में हेल्थ के ऊपर काफ़ी सारी वैकेंसी निकलती हैं, जिनमें ये पर्टिकुलर डिप्लोमा या डिग्री आप ले सकते हैं आफ्टर ग्रेजुएशन। याद रहे, इसकी एलिजिबिलिटी बता रहा हूँ, आफ्टर ग्रेजुएशन आपको ये दो साल का कोर्स करना होता है। आफ्टर ट्वेल्थ आप चार साल का कर सकते हैं, आफ्टर ग्रेजुएशन आप दो साल का कर सकते हैं। अगर आपने इनमें से कोई भी ले लिया तो डिप्लोमा या फिर सर्टिफिकेट या डिग्री, तो उस बेसिस पर जब वैकेंसी निकलती है आप भर सकते हैं फॉर्म। एक एग्जाम होता है और सीधा कोई इंटरव्यू नहीं, डायरेक्ट सिलेक्शन होता है। सैलरी होती है तीस से चालीस हज़ार और हर स्टेट में वैकेंसी निकलती है। सरकारी जॉब होती है हॉस्पिटल्स में और सुविधाएँ बहुत ज़्यादा। और सोचिए यहाँ पर जॉब भी छः से आठ घंटे की शिफ्ट होती है, ऐसा नहीं कि पूरे दस बारह पंद्रह घंटे की जॉब है। सबसे बड़ी बात यहाँ पर ही है। तो ये मुझे लगता है कि मोस्ट ऑफ गर्ल्स प्रीफर करती हैं और आपने भी मोस्ट ऑफ गर्ल्स ही देखी होंगी। ऐसी बात नहीं बॉयज़ करती हैं, बट रेशो बहुत कम है। ठीक है, नेक्स्ट जॉब की बात करें तो बैंक पीओ या क्लर्क जॉब। बैंक में सबसे बड़ा बैंक देश का कौन सा है? आपको क्या आरबीआई, बट वो लीड नहीं करता कॉमन जनता के लिए, है ना। उनका काम है डिसीजन मेकिंग, उनका काम है कंट्रोल करना, रेगुलेशन वगैरह करना, ठीक है ना। जो देश के लिए सबसे बड़ा बैंक लोगों के लिए है वो है एसबीआई। एसबीआई अपने लिए क्लर्क और पीओ की वैकेंसीज और एसओ की वैकेंसी खुद कंडक्ट करता है, खुद एग्जाम निक-, निकालते हैं, खुद ट्रेनिंग करते हैं, खुद इंटरव्यू करते हैं। और बाकी बैंक्स के लिए IBPS, Indian banking personnel selection board जो होता है बेंगलोर का, वो ये काम करता है। दो वैकेंसीज में आप इजीली अप्लाई करना, क्लर्क और पीओ, दोनों के एलिजिबिलिटी ग्रेजुएशन है, दोनों में दो पेपर एक इंटरव्यू होता है, प्री मेंस और फिर इंटरव्यू। और याद रहे जिनका मैथ्स अच्छा है, ठीक है, जिनका मैथ्स अच्छा है, जिनकी इंग्लिश अच्छी है, those girls can apply easily and they get it, वो ज़रूर अप्लाई करें। वैकेंसीज निकलती रहती हैं बल्क में, इतने सारे बैंक्स हैं कहीं ना कहीं से, तो आप अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे तो जब भी वैकेंसी आती है मैं सबसे पहले यहाँ पे आपके लिए वीडियो बनाता हूँ। एज होती है इसमें अट्ठारह से अट्ठाईस और अट्ठारह से तीस साल, ठीक है। प्लस यहाँ पे अगर मैं बात करूँ सैलरी की तो पैंतीस के चालीस के बीच में सैलरी आपकी रहेगी। प्लस आपको चार प्रमोशन मिल सकते हैं जो आप आगे एग्जाम देकर एक जे-, ए, एक जॉब, अ, डिफरेंस के बाद, मतलब एक टाइम पीरियड के बाद आपको मिलते रहेंगे। जब आप एग्ज़ाम दोगे उनके लिए तो वो आगे जाकर आप सोचो कि बैंक मैनेजर आप बन सकते हो। नेक्स्ट आता है एसएससी सीजीएल और SSC CHSL combined graduation level, ये आफ्टर ग्रेजुएशन आप दे सकते हो, और CHSL combined higher secondary level, ये आफ्टर ट्वेल्थ आप दे सकते हो। मगर अगर कोई गर्ल्स ट्वेल्थ पास आउट है और वो अभी गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो सीएचएसएल, और अगर ग्रेजुएट हैं तो सीजीएल। ये जो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में बहुत सारे डिपार्टमेंट्स आते हैं, आईबी, इन्फॉर्मेंस डायरेक्टरी, ईडी या एक्साइज या आपका सीआईडी या फिर आपका और भी डिपार्टमेंट्स इनकम टैक्स है, वहाँ पर LDC clerk, lower division clerk और डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए ये वैकेंसी होती है। अपर डिवीजन क्लर्क और, और जो पोस्ट होती है उनके लिए ये, ये वैकेंसी होती है। दोनों में ही दो एग्जाम इंटरव्यू होता है। एसएससी एग्जाम वो कंडक्ट कराती है हर साल।
जनवरी से पहले ही अगले साल का कैलेंडर जारी हो जाता है, जिसमें कब वैकेंसी निकलेंगी सब कुछ आ जाता है। सिलेबस फिक्स है, काफ़ी अच्छा रहता है, आप एग्ज़ाम क्रैक कर सकते हो। इसमें मैथ थोड़ा टफ आता है, तो जो साइंस वाली स्टूडेंट्स हैं उनको मैं रिकमेंड करूँगा कि वो ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि साइंस मैथ का रोल रहता है यहाँ पर। ठीक है, नेक्स्ट बात करें गवर्नमेंट स्कूल टीचर। भाई स्कूल की Job गर्ल्स के लिए क्यों बेस्ट है? एक तो आधे दिन की Job है भाई, एक दो बजे छुट्टी हो जाती है, आप अपनी फैमिली को टाइम दे सकते हो, ठीक है ना, और साथ में ट्यूशन्स वगैरह, मतलब बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिल जाते हैं। और एक सिटिंग Job होती है, एक जगह पे आपको ट्रैवल नहीं करना होता ज़्यादा, प्लस कंफर्ट जोन रहता है और एक इंटरेस्टिंग। मैं खुद ये मानता हूँ कि मैंने मैं, मतलब मैं खुद एक टीचर रहा हूँ, मेल टीचर और फीमेल टीचर, मतलब फीमेल टीचर बहुत बढ़िया रहती हैं हर तरह से, मतलब देखा जाए तो कि ज़्यादा अच्छे से समझा पाती हैं, ऐसे नहीं है जेंट्स भी समझा पाते हैं, मेरे अपने व्यूज़ हैं, मैं खुद टीचर हूँ, मैं ये बात कह रहा हूँ फिर भी, ठीक है ना। बच्चे अच्छे से कनेक्ट रह पाते हैं, समझते हैं, बहुत सारी बातें एक माँ की तरह बच्चे को आ, सिखाती हैं, तो बहुत सारी चीज़ें हैं। जबकि पिताजी की तरह हम सिखाएं तो भाई पिताजी से डर भी लगता है, माँ से तो फिर भी चार सवाल बच्चे कर लेते हैं, पिताजी से डर भी लगता है, नहीं करते सवाल, है ना। क्या आप अपने पापा से सवाल करते हो? कमेंट करके बताना। मम्मी से एकदम कर लेते हो, कोई बात पूछना है, कुछ बताना है, कोई राज है, कोई सीक्रेट है, चलो अलग बात है। तो गवर्नमेंट टीचर के लिए एक मैंने स्पेशल वीडियो कहोगे तो बना दूंगा, बहुत सारी वैकेंसीज होती है, मैं खुद टीचर रहा हूँ, मुझे नॉलेज है, मैंने बीएड किया हुआ है, एमकॉम किया हुआ है, एमए इकोनॉमिक्स किया हुआ है, बीकॉम किया हुआ है, ये सब चीज़ें तो बहुत एक्सपीरियंस है इस चीज़ों का, क्योंकि मैं काफ़ी एग्जाम भी दे चुका हूँ। प्राइमरी टीचर हो गया, अपर प्राइमरी हो गया, उसके बाद आपका, ठीक है, आपका एलटी हो गया, ग्रेड हो गया, पीजीटी हो गया, टीजीटी हो गया। तो आप किस तरह के टीचर बनना चाहते हैं मुझे कमेंट करना। टीचिंग की बहुत सारी वैरायटीज़ हैं, ठीक है, उनमें एग्जाम्स निकलते हैं स्टेट वाइज, सेंट्रल के। मैं पूरी एक डिटेल वीडियो बना दूंगा, पंद्रह से बीस मिनट की होगी, और जो टीचर बनना चाहते हैं कमेंट करके बताना। नेक्स्ट आती है रेलवे में। रेलवे में भी दो तरह की Job होती है, एक टीसी की होती है, टीटी की है ना, और एक होती है आपका क्लर्क की Job होती है, या स्टेशन मास्टर की होती है, या फिर आपका अकाउंट्स क्लर्क की होती है। इन सब के लिए अप्लाई करो। इनके लिए ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन चाहिए होता है, ट्वेल्थ के बाद भी निकलती है और ग्रेजुएशन के बाद भी, ठीक है जी। एनटीपीसी के तहत जो वैकेंसीज होती हैं रेलवे में, एक ही पेपर होता है, उसके बाद इंटरव्यू ना के बराबर है, कुछ पोस्ट पर है कुछ पर नहीं। सैलरी अच्छी, बेनिफिट बहुत ज़्यादा। भाई सोचो आपकी फैमिली को भी घूमने के लिए फ्री पास मिलता है, बहुत सारी सुविधाएं, बोनस बहत्तर दिन का मिलता है दीपावली का, एंड बहुत सारी चीज़ें। PSU jobs, public sector undertaking, बहुत सारी कंपनीज ऐसी हैं जिनके इक्यावन परसेंट शेयर गवर्नमेंट के पास है, जैसे इंडियन ऑयल हो गया आपका, पीएचएल हो गया, ओसीएल हो गया, है ना, ऑयल लिमिटेड हो गया, अब कितने नाम बताऊं मैं आपको। अब ये जो कंपनीज है ये सब पीएसयू कंपनीज हैं, तो इनमें भी Job सरकारी के बराबर है, क्योंकि इक्यावन परसेंट शेयर गवर्नमेंट के पास है। तो यहाँ पर जो Job लगती है उसके लिए एग्जाम्स निकलते हैं, काफ़ी सारी वैकेंसीज है, अकाउंट कम क्लर्क की वैकेंसीज है, है ना, और ऑफिस सुपरिटेंडेंट की वैकेंसीज होती है। बाकी अगर आपके पास कोई स्पेशलाइजेशन है, जैसे आपने एमबीए किया हुआ है, या आप एलएलबी किया हुआ है, या आपने आ, कोई पर्टिकुलर कोर्स किया हुआ है तो उसकी वैकेंसीज निकलती है तो उसमें अप्लाई करें। बेस्ट रहती है मेरे हिसाब से, क्योंकि इसमें क्या रहता है, आपकी फैमिली को क्वार्टर मिलेगा, ठीक है जी, रहने के लिए, और जिसमें फ्लैट जिसे आप बोल सकते हो आम भाषा में, उसके अलावा आने जाने की सुविधाएं मिल जाती है। बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं भाई, बहुत सारे बेनिफिट्स। पीएसयू कंपनी के पीएसयू jobs के बाद बात करें यूपीएससी स्टेट पीसीएस, भाई एक लेवल की Job होती है, ओहदे की Job होती है, रुतबा होता है। आईएएस, आईपीएस, आईएएस बनना चाहते हो तो यूपीएससी है, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन। और स्टेट में भी वैकेंसी निकलती है, जैसे एसडीओ वगैरह की वैकेंसीज होती हैं, या और डिपार्टमेंट के जो हेड होते हैं, जैसे अलग अलग डिपार्टमेंट होते हैं ना, उनके जो हेड होते हैं, उनके लिए स्टेट पीसीएस होता है, तो आप वो भी क्रैक कर सकते हैं, ठीक है जी। तो ये सारी चीज़ें रहेंगी। अब लास्ट जो है वो post office jobs. Recently post office में वैकेंसी निकली हुई है। पोस्ट ऑफिस का अपना बैंक भी होता है, post office bank, payment bank कहते हैं इसे। वहाँ पर वैकेंसीज अभी निकली हुई है, मैंने उस पर वीडियो भी बनाई थी। उसके अलावा ग्राम डाक सेवक और आपका पोस्ट मास्टर या और भी वैकेंसीज होती हैं। पोस्ट ऑफिस में बेनिफिट बहुत है। एक पर्टिकुलर बैंक टाइमलाइन की Job होती है, सुबह दस बजे खुला, शाम को चार पाँच बजे बंद। अच्छी सरकारी Job है। मैं कहूँ इस देश में एक बार को बैंक बंद हो सकते हैं, बस पोस्ट ऑफिस नहीं होने का बंद। तो आप अगर पोस्ट ऑफिस को, कुछ लोग ये कहते हैं ना पोस्ट ऑफिस तो आने वाले टाइम में बंद हो जाएंगे, नहीं होगा भाई, ये चीज़ समझो। तो इसीलिए पोस्ट ऑफिस की वैकेंसी भी अप्लाई कर सकते हैं। तो ये आठ वैकेंसीज मुझे लगता है गर्ल्स के लिए बेस्ट है। अगर कोई भी इंटरेस्टेड हो जाके अप्लाई करें। अगर आपको इनमें से किसी पर्टिकुलर Job के लिए डिटेल वीडियो चाहिए सो मुझे कमेंट कर देना, मैं आपके लिए क्रिएट कर दूंगा। Thank you so much.